वैसे तो अजय देवगन और काजोल इंडस्ट्री के पावर कपल कहलाते हैं। दोनों में गजब की केमिस्ट्री नज़र आती है। दोनों की शादी को 21 साल हो चुके हैं, लेकिन आज भी दोनों में वही प्यार और अट्रैक्शन नज़र आता है। लेकिन शायद बहुत कम लोग जानते हैं कि अजय देवगन भी कम आशिक मिजाज नहीं थे। शादी से पहले और शादी के बाद भी उनका नाम कई अभिनेत्रियों के साथ जुड़ चुका है। एक टाइम तो ऐसा था कि अजय पर Bollywood की पाँच हसीनाएँ एक साथ फिदा थी। यहाँ तक कि एक अभिनेत्री से काजोल के बीच अजय को लेकर लड़ाई भी हो गई थी। आइए नज़र डालते हैं अजय देवगन की कंट्रोवर्शियल लव स्टोरीज पर। नंबर एक, रवीना टंडन। फ़िल्म फूल और कांटे की सफलता के बाद ही अजय देवगन को Bollywood में स्टार स्टेटस मिल गया था, जिसके बाद रवीना के साथ अजय को एक साथ कई फ़िल्में ऑफ़र हुई। दिव्य शक्ति, दिलवाले, एक ही रास्ता जैसी कई फ़िल्मों में साथ साथ काम करते हुए दोनों एक दूसरे को अपना दिल दे बैठे। दोनों के अफेयर की चर्चा सुर्खियों में आने लगी, लेकिन जल्द ही अजय देवगन का दिल रवीना टंडन से हटकर किसी और अभिनेत्री पर आ गया। कहते हैं, रवीना अजय के प्यार में इतनी पागल थी कि उनके लिए सुसाइड तक करने की कोशिश कर चुकी थी। हालाँकि अजय ने इसे रवीना का पब्लिसिटी स्टंट बताया था। नंबर दो, करिश्मा कपूर। रवीना टंडन का दिल अजय देवगन ने इसलिए तोड़ा था क्योंकि उनका दिल कपूर खानदान की बेटी लोलो करिश्मा कपूर पर आ गया था। फ़िल्म जिगर में काम करते हुए अजय का दिल करिश्मा कपूर पर ऐसे आया कि वे करिश्मा की दीवानगी को हद से ज़्यादा तक चाहने लगे। कहा तो ये भी जाता है कि अजय अपने मेकर से अपने अपोजिट करिश्मा को ही लेने की सिफारिश करने लगे। करिश्मा भी अजय को लेकर काफ़ी सीरियस थी। दोनों ने एक साथ चार फ़िल्में की और इस दौरान उनका प्यार परवान चढ़ गया। जब अजय करिश्मा की लव स्टोरी की खबर रवीना टंडन तक पहुँची तो उन्होंने ये तक कह डाला कि अगर इन दोनों के बच्चे हुए तो जेवरा जैसे दिखेंगे। हालाँकि इन दोनों का प्यार भी ज़्यादा दिनों तक टिक नहीं सका। नंबर तीन, मनीषा कोइराला। जी हाँ, नेपाली गर्ल मनीषा से भी अजय देवगन की नज़दीकियाँ रही। खबरों के अनुसार फ़िल्म धनवान की शूटिंग के दौरान मनीषा अजय देवगन को दिल दे बैठी थी, लेकिन उस समय अजय देवगन करिश्मा के प्यार में दीवाने थे, इसलिए मनीषा की दाल गल नहीं पाई और ये एक तरफा प्यार मनीषा के लिए एक याद बनकर रह गया। नंबर चार, कंगना रनौत। साल 2010 में आई film once upon a time in Mumbai में अजय देवगन के अपोजिट कंगना रनौत को कास्ट किया गया था। फ़िल्म की स्टोरी लाइन के अनुसार अजय को कंगना के साथ रोमांस करना था। कहते हैं उनका ये on screen romance off screen भी शुरू हो गया। दोनों ने इसके बाद रास्कल्स और तेज फ़िल्मों में भी काम किया। रिपोर्ट्स के अनुसार रास्कल्स के दौरान दोनों का प्यार बहुत परवान चढ़ गया था। हालाँकि दोनों ही खबरों को झूठा बताते रहे हैं। कहते हैं जब काजोल को इन दोनों की बढ़ती नज़दीकियों की खबर लगी तो काजोल ने अजय पर कंगना के साथ फ़िल्म करने पर पाबंदी लगा दी।
नंबर पाँच, काजोल। उन्नीस सौ चौरानवे में अजय ने काजोल के साथ एक फ़िल्म साइन की, हलचल। अजय उस समय करिश्मा के प्यार में पागल थे। शूटिंग के समय भी अजय करिश्मा से घंटों बातें किया करते थे, लेकिन शूटिंग के दौरान धीरे धीरे सावली सलोनी काजोल अजय के दिल में घर कर गई। दोनों महाबलेश्वर में फ़िल्म हलचल की शूटिंग के साथ एक ही दूसरे के प्यार में गिरफ़्तार हो गए और इनका ये प्यार जल्द ही शादी में तब्दील हो गया और आज इनका नाम Bollywood के बेस्ट कपल में लिया जाता है। इन दोनों के बीच आज भी उतना ही प्यार देखने को मिलता है जो कई सालों पहले इन दोनों को एक पहली नज़र में दिखाई देता था। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में बस इतना ही। आपको अजय देवगन के सीक्रेट लव स्टोरी अफेयर के बारे में जानकर कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएँ। और साथ ही वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर प्रेस ज़रूर करें ताकि हमारे आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके।